हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमारा यूटूब चनल चोपडा एजुकिसन और मैं हूँ हरसाय चोपडा दोस्तो एंटीए ने अपने वेबसाइट पर 10 अप्रेल 2020 को एक न्यू नोटिच डाला है जिसमें लिखा गया है कि जो इस्टुडेंट अपना एक्जाम सेंटर बदलना चारे हैं वो एक्जाम सेंटर चेंज कर सकते हैं मैं आपके नोलेज के लिए बता देता हूँ कि NTA ने फिर से 14 अप्रेल 2020 तक करेक्शन विंडो ओपन किया है मगर अभी तक उसमें एक्जाम सेंटर चेंज करने की फैसलिटी नहीं दी गई थी मगर NTA ने अभी इस नोटिच से क्लियर कर दिया है कि आप अपना एक्जाम सेंटर बदली कर सकते हैं अभी काफी स्टुडेंट घर आ चुके हैं और बहुत से स्टुडेंट अपना एक्जाम सेंटर बदली करना चा रहे हैं वो exam अपने घर से देना चारहे हैं तो ये student के लिए बहुत ही बड़ी कुशी की बात है कि वो अपना exam center अभी change कर सकते हैं इसको change करने के लिए आपको सबसे पहले nta.neet.nick.in की website पर जाकर candidate login पर click करना होगा इसमें application number password डालने के बाद login करना है इसके बाद आप 24 ओ examination CT पर आएंगे तो आपको चारो exam center जो आपने पहले भर रखे हैं वो दिखाई देंगे आप इस पर drop down पर click करके जो exam center आप बढ़ना चाहते हैं वो बर सकते हैं first choice, second choice, third choice और fourth choice दे करके आप फिर इसमें capture code डालके preview and submit पर click करेंगे आपके mobile पर OTP आएगा वो OTP डालने के बाद में submit करेंगे तो आपका exam center change हो जाएगा तो दोस्तों यह जानकारी थी NTA के नए notice के बारे में कि आप exam center अभी change कर सकते हैं यह student के लिए काफी कुछी की बात है जो student अपने घर से exam देना चाते हैं वो इस exam center को change कर सकते हैं इसको आप mobile से या फिर laptop से घर वेटे भी change कर सकते हैं मैं आपको यह बता दूँ कि इसमें extra fees पे करनी की कोई आउश्यकता नहीं है इसमें कोई extra charge extra fees नहीं लगेगी exam center को change करने के लिए तो दोस्तों यह जानकारी थी NTA के exam center के बारे में आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके बैल आइकोन प्रेस करें वीडियो को like है ज्यादा ज्यादा शेयर करें मिलते हैं नहीं जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आप से विदा जैए हिंग झाल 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 झाल